Hello students, welcome back. अब हमने अभी तक हमने आपको पढ़ाया स्पर्श बुक हम, हम पढ़ा रहे हैं और उसमें हम आपको गद्य पाठ पढ़ा चुके हैं। गद्य पोर्शन यानी कि स्टार्टिंग के जो चैप्टर्स हमारे दिए गए हैं वो हमारे गद्य विधा में है। अब हम शुरू करने जा रहे हैं काव्य। तो काव्य में हमारे सामने क्या-क्या विधाएं आती हैं, जैसे काव्य में हमारे सामने आता है पद, दोहे, कविताएं, गीत, दोहे, चौपाइयां, छंद, ये सब चीज़ें हमारे सामने आती हैं। तो यहाँ पर आपको जो चीज़ें हम पढ़ाने जा रहे हैं सबसे पहले है रैदास जी। तो रैदास जी भक्तिकालीन कवि हैं। हमारे हिंदी साहित्य को कुछ कालों में बांटा गया है, तो उन्हीं कालों में एक है भक्तिकालीन। तो ये क्या है, भक्तिकालीन कवि हैं। इनका नाम एक्चुअल जो है वो है रविदास जी, इनको रैदास बोला जाता है। और ये भक्तिकालीन यानी कि 1300 समथिंग में इनका जन्म हुआ था और 1400 समथिंग में इनकी मृत्यु हुई। तो ये आपको बहुत पहले के हैं। इनकी जो विधा इन्होंने जो हम अभी पढ़ेंगे वो इनकी पद है। तो ये, ये जो लिखते हैं, ये जितना भी है ये किसी भी धर्म में नहीं मानते थे, मूर्ति पूजा में नहीं मानते थे। ये किसको ईश्वर में मानते थे, लेकिन मूर्ति पूजा के ऊपर ये नहीं पक्षधर थे। इनको मूर्ति पूजा, किसी भी मूर्ति की पूजा करना इन किसी भी हक में नहीं थे ये। तो इसलिए वो ईश्वर की उपासना करते थे लेकिन मूर्ति को नहीं बिल्कुल भी पूजते। तो चलिए देखते हैं जो पद हमारे सामने जो आपकी जो पाठ्य पुस्तक में दिए गए हैं दो पद, वो हम इनका एक्सप्लेनेशन करेंगे। चलिए देखिए क्या है इन पदों में। पहला, हम पहले पूरा पद आपको पढ़ के बताते हैं, फिर एक एक लाइन का अर्थ पढ़ते हुए हम बताएंगे। अब कैसे छूटे राम नाम रट लागी, प्रभु जी तुम चंदन हम पानी, जाकी अंग अंग बास समानी। प्रभु जी तुम घन बन हम मोरा, जैसे चितवन चंद चकोरा। प्रभु जी तुम दीपक हम बाती, जाकी ज्योति बैर दिन राती। प्रभु जी तुम मोती हम धागा, जैसे सोनहि मिलत सुहागा। प्रभु जी तुम तुम स्वामी हम दासा, ऐसी भक्ति करे रैदासा। तो यहाँ पर ईश्वर की उपासना कर रहे हैं वो, लेकिन हमने जैसे आपको बताया मूर्ति पूजा वो नहीं करते थे। उनके भक्ति के लिए पद गाते थे, गीत गाते थे, सब कुछ करते थे। तो चलिए पहली लाइन देखते हैं। अब कैसे छूटे राम नाम लट लागी। तो रैदास जी पहली पंक्ति में क्या कहते हैं कि यहाँ पर हमको जो है ना, अब जो राम नाम का जो जोग हमको लग गया है, राम का जो नाम लेने का जो रोग हमको लग गया है, अब वो रोग छूट ही नहीं सकता है। यानी कि जो प्रभु राम हैं वो सबसे ऊपर हैं, हमें उनके राम के नाम लेने की रट लग चुकी है, अब हम उसको छोड़ नहीं सकते हैं। प्रभु जी तुम चंदन हम पानी। तो क्या कहते हैं कि रैदास जी कि आप चंदन हो और हम पानी के समान हैं।
तुम चंदन हो। कहते हैं राम जी आप चंदन के समान हैं और हम पानी हैं। जाकी अंग अंग बास समानी, यानी कि जिस प्रकार से पानी में अगर चंदन को घोल दिया जाए तो अगर उससे कोई भी स्नान करके निकलेगा तो उसकी जो बास है, चंदन की जो महक है, वो उसके अंग में समा जाती है। तो आप हमारे अंदर ऐसे घुल गए हो जैसे चंदन जो है पानी में घुल जाता है, अब उसको जुदा करना मुश्किल है और उससे जो कोई भी मिलेगा उससे भी चंदन की ही महक आएगी, अर्थात श्री राम का नाम वो भी रटने लगेगा। प्रभु जी तुम घन हम मोरा, तो क्या कहते हैं श्री राम जी से क्या बोलते हैं, श्री राम जी तुम घन यानी कि आप काले बादल हो और हम मोर हैं। अर्थात क्यों बोला उन्होंने ऐसा क्यों, इसका मतलब क्या है कि जिस प्रकार काले बादल आते हैं और मोर नाचने लगता है, उसी तरीके से आप हमारे मन में आकर समा गए हो और हम अब हर समय मोर की भांति मंत्रमुग्ध होकर नाचते ही रहते हैं। आपकी नाम की रट लगाकर हम नाचते ही रहते हैं। जैसे चितवन चंद चकोरा, और उसी प्रकार से जिस प्रकार चंद्रमा को देखता रहता है चकोर, यानी कि चंद्रमा जो है हर समय, चकोर जो है वो हर समय चंद्रमा को ही देखता रहता है, उसी तरह से हम भी आपको ही हर समय देखते ही रहते हैं। यानी अर्थात देखने का मतलब क्या है, हम आपके नाम की रट हर समय लगाए ही रहते हैं। प्रभु जी तुम दीपक हम बाती, जाकी ज्योति बरे दिन राती। तो क्या कहते हैं कि प्रभु जी आप दीपक हैं हम बाती हैं, यानी कि जिस प्रकार दीपक में बाती पड़ी होती है उसी तरीके से आप दीपक हैं और हम बाती हैं। क्या दिया, जाकी ज्योति बरे दिन राती, और जो दीपक होता है और उसकी ज्योत जो है वो हर समय जलती ही रहती है, यानी कि आप आपके अंदर हम समा गए हैं, मतलब हम, हम जो है आपके नाम की रट लेकर बस दिन रात जलते रहते हैं और आपके नाम का प्रकाश पूरे संसार में फैलाते ही रहते हैं। प्रभु जी तुम मोती हम धागा, तो कहते हैं क्या कि प्रभु राम जी आप जो हैं वो मोती के समान हैं। जैसे मोती जो है वो ऐसा चमकता है कि वो पूरे संसार को चकित कर देता है, क्योंकि प्राकृतिक रूप में वो पानी के अंदर सागर में मिलता है। आप, आप मोती के समान हो और हम धागे के समान हैं, अर्थात आपकी चमक जो है ग्रहण करने के लिए हम उसे धागे की तरह संभाल कर रखे रहते हैं, ताकि आप हमारे सामने हमारे साथ हमेशा बने रहें।
जैसे सोनही मिलत सुहागा, और आप जो हैं सुहागा के समान हैं और हम सोने के समान हैं। अर्थात जैसे सोना, सोने पर अगर सुहागा मल दिया जाए तो वो और अधिक चमक उठता है, उसी तरीके से आप जो है हमारे मन में आकर समा गए हैं और हमारा मन एकदम शुद्ध हो गया है और सोने की तरह और भी ज़्यादा चमकने लगा है। अर्थात आपने हमारे मन को अपनी भक्ति से एकदम शुद्ध कर दिया है और हम सोने की तरह चमकने लगे हैं। प्रभु जी तुम तुम स्वामी हम दासा, ऐसी भक्ति करें रैदासा। तो कहते हैं प्रभु राम जी आप जो हैं वो हमेशा ही हमेशा एक स्वामी की तरह रहेंगे और हम दास की तरह आपको हमेशा ही पूजते रहेंगे और मरते दम तक हम आपकी भक्ति में ही लीन रहेंगे। हम ऐसी भक्ति करना चाहते हैं। रैदास जी कहते हैं हम ऐसी भक्ति करना चाहते हैं कि संपूर्ण मतलब हमारा अब जितना भी जीवन है उसमें सिर्फ आप स्वामी की तरह रहें और मैं आपकी तरह दास बन के आपकी पूजा करता ही रहूं। तो यहाँ पर हम हमने आपको पूरा लाइन वाइज एक एक चीज हमने आपको समझा दी है कि कैसे कैसे लाइन में कैसे कैसे वर्ड्स आपको दिए गए हैं, इनका क्या अर्थ है और कैसे आप इन सब चीजों को लिखेंगे। अब नेक्स्ट दूसरा पद हमारे पास में क्या आता है, ऐसी लाल तुझ बिन करहूं करें, गरीब निबाजू गुसाइया मेरा माथे छत्र धरे, जाकी छोती जगत करे लागे तापर तुही ढरे, नीचहु ऊंच करे मेरा गोविंद काहू ते न डरे, नाम देव कबीरो त्रिलोचन सधना सैनु तरे, कहें रविदासो सुनो रे संतहु हरि जीत ते सभे सभे सरे। तो यहाँ क्या कह रहे हैं, क्या बोलते हैं, ऐसी लाल तुझ बिन करूं करे। तो क्या कहते हैं, प्रभु आप जैसी कृपा इस पूरे विश्व में कोई नहीं कर सकता, आप जैसी कृपा इस पूरे संसार में कोई भी नहीं कर सकता जैसी कृपा आप करते हैं। गरीब निबाहू गुसाई मेरा माथे छत्र धरे। मैं एक गरीब, क्या बोल रहे हैं, मैं एक गरीब इंसान, आ, गरीबी में जो है अपना जीवन बिताने वाला इंसान, और आपने मेरे ऊपर जो है अपनी दया रूपी छत्र को धारण कर दिया। छत्र कौन धारण करता है? राजा लोग धारण करते हैं। तो जैसे राजा लोग जो है सोने का छत्र धारण करते हैं, वैसा ही आपने मेरे ऊपर अपनी कृपा रूपी छत्र को धारण कर दिया है। मतलब अपनी दया का जो छत्र है वो मेरे ऊपर रख दिया है।
जाकी जो छोति जगत कहूं लागे ता तब तुही ढारे। तो कहते हैं इस अछूत जो है, ये जो अछूत, ये जो पूरा जगत है वो छूत अछूत के डर से जो है, छूत अछूत है ना, जा की छोत जगत कहूँ, यानी कि मैं एक अछूत हूँ। जगत कहता है कि मैं एक हूँ, एक अछूत हूँ, लागे ताता हूँ तुरी डरे, और मुझे छूने तक के लिए जो है वो वर्जित कर दिया है, मुझे हर एक चीज छूने तक के लिए वर्जित कर दिया है, और आपने मेरे ऊपर जो है उस छत्र को धारण कर दिया है, मतलब आपने अपना सानिध्य मुझे दे दिया है। नीचहु ऊंचे करे मेरे गोविंद काहू ते ना डरे। ये पूरा जगत जो है वो ऊंच नीच इन सब चीजों के भेदभाव को करता है, मगर मेरा गोविंद अर्थात मेरे प्रभु राम जो है वो किसी से भी नहीं डरते हैं। यानी कि ये पूरा जगत जो है वो कहता है ये ये ऊंची जाति का है, ये नीच जाति का है, ये अछूत है, ऐसा करता है, लेकिन मेरे प्रभु जो है वो इन सब चीजों को नहीं मानते, इन सब चीजों के डरों से परे हैं और मुझे अपना साथ, अपनी कृपा हमेशा देते रहते हैं। नामदेव कबीरों त्रिलोचन सधना सैनु तरे। तो यहाँ पे कह रहे हैं कि आपने अपनी कृपा से नामदेव जैसे व्यक्ति को, नामदेव जैसे संत को, कबीर जैसे जुलाहे को, त्रिलोचन जैसे सामान्य व्यक्ति को, सधना जैसे कसाई को और सैन जैसे नाई को तार दिया था। ये सभी बहुत ही साधारण व्यक्ति थे और ये सभी जब ईश्वर की कृपा से जब उनकी भक्ति में रम गए तो ये सभी संत के रूप में आ गए थे और आपने अपनी भक्ति से उन सभी को इस विश्व से तार दिया, इस संसार से तार दिया। कहे रविदासा सुनूते संत हरिजूत ते भरे सैन। तो कहते इस पूरे भरे संसार में, इस पूरे विश्व संसार में मैं सिर्फ और सिर्फ प्रेम भक्ति से अपने ईश्वर की जो है वो आराधना करना चाहता हूँ। आखिरी पंक्ति में क्या बोलते हैं रविदास? रविदास जी मतलब रैदास जी, रैदास जी का नाम रविदास जी भी है। तो क्या बोलते हैं रविदास जी कि सुनो हे संसार, इस पूरी सृष्टि में मैं निर्भय होकर, निर्डर होकर सिर्फ और सिर्फ अपने प्रभु राम की भक्ति करना चाहता हूं। तो यहाँ पर हमने ये वाला पद भी आपको पूरा क्लियर किया कि किस तरीके से यहाँ पर बोल रहे हैं। सुनो, सबका जो है वो संभव कर रहे हैं, सबकी कृपा पा रहे हैं। किससे? सिर्फ आपको ईश्वर की भक्ति के लिए प्रेरित कर रहे हैं। तो यहाँ पर हमने आपको दोनों ही पदों में ये चीज समझाई कि रैदास जी निर्गुण उपासक हैं। कहने का मतलब वो किसी भी मूर्ति में नहीं मानते, वो भक्तिकालीन कवि हैं। उनकी शैली में आपको बहुत तरह के अलंकार मिलेंगे, उनकी भाषा शैली सरल समृद्ध है और उनकी जितने भी पद हम पढ़ेंगे वो सभी भक्ति से ओतप्रोत हैं, इसीलिए उनको भक्तिकालीन कवि कहा जाता है। और वो निर्गुण उपासक है, मतलब किसी भी ईश्वर या मूर्ति पूजा में विश्वास नहीं करते हैं। तो यहाँ पर रैदास जी की जो हमने पद पढ़े हैं बहुत ही प्रेरणा देने वाले पद हैं। बस हम थोड़ी देर में आपके सामने इसके प्रश्नोत्तर लेकर उपस्थित होते हैं। ये प्रश्नोत्तर भी आपको थोड़ा, क्योंकि हम जब गद्य के प्रश्न करते हैं तो थोड़े अलग होते हैं, क्योंकि वो एक कहानी नुमा में होते हैं, लेकिन उनके प्रश्न हमें करने इजी हो जाते हैं। लेकिन जब हम काव्य पंक्तियां पढ़ते हैं तो उनको हमें सरल हिंदी में अनुवादित करके उनके आंसर लिखने पड़ते हैं। ये बिल्कुल भी डरने की चीज़ नहीं है, आप बहुत ईजी तरीके से कर लेंगे, बस थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। बस थोड़ी देर का वेट करिए, हम Next Video में इसके सारे प्रश्न उत्तर लेकर आपके सामने उपस्थित होते हैं। Thank you, bye bye.